नमस्कार, मैं रवीना, MNS news live में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की खास खबर। नागपुर में फेसबुक फ्रेंड ने किया रेप, दोस्त के भाई ने भी किया शोषण, परिजनों ने की छेड़खानी। एक युवती ने फेसबुक फ्रेंड और उसके भाई पर बलात्कार तथा अन्य परिजनों द्वारा छेड़खानी करने का आरोप लगाया है। उसकी शिकायत पर पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। संत तुकड़ोजी नगर निवासी मुकेश राउत पानठेला चलाता है। युवती की शिकायत के अनुसार उसकी अगस्त में मुकेश ने तेरह अगस्त को जन्मदिन के बहाने बस्ती में रहने वाले मामा के घर बुलाया। वहां जबरन युवती से शारीरिक संबंध बनाया। कुछ देर बाद मुकेश का छोटा भाई पंकज वहां पहुंचा। उसने युवती को मुकेश द्वारा बलात्कार किए जाने की क्लिपिंग बनाने का बताया। उसने क्लिपिंग वायरल करने की धमकी देकर युवती से लगातार बलात्कार किया। तेरह अगस्त की शाम को मुकेश की भाभी को फोन आया। उसने घर आने को कहा। उसके कहने पर युवती मुकेश के घर चली गई। वहां मुकेश के माता पिता, बड़े भाई नितेश और भाभी ने युवती को मुकेश से शादी करने को कहा। ऐसा नहीं करने पर युवती को बेच देने की धमकी दी। युवती के अनुसार उसने जब शादी का विरोध किया तो मुकेश के परिजनों के सामने उसे समझाने का नाटक करके कमरे में ले गया। वहां पूर्णता से उसके साथ बलात्कार किया। उसके बड़े भाई नितेश ने भी युवती से छेड़खानी की। इक्कीस सितंबर की शाम मुकेश ने उसे मोबाइल के आपत्तिजनक फोटो डिलीट करने के बहाने घर बुलाया। वह उसे हिंगना मार्ग की होटल में ले गया। वहां भी चाकू की नोक पर युवती से लगातार बलात्कार किया। युवती का कहना है कि यौन शोषण और धमकाए जाने से उसकी मानसिक अवस्था पूर्णता से खराब हो चुकी थी। यह देखकर मां ने पूछताछ की, तब उसने आपत्ति बताई। परिजनों की मदद से प्रतापनगर थाने में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने बलात्कार, मारपीट तथा धमकाने का मामला दर्ज कर मुकेश और उसके भाइयों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने मुकेश के माता पिता तथा भाभी को भी आरोपी बताया है। फिलहाल वक्त हो चुका है ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिए देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर MNS हिंदी लिखिए और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरें देख सकते हैं। Link Twitter, Hike and Instagram पर भी आप हमारी खबरें देख सकते हैं। आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बने रहिए MNS news के साथ। धन्यवाद।